सबी तरह की निव लेटिस्ट मुशारा वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल आर इस मीडिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाए हमारी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए मैं सिर्फ सोच रहा था इसी तसलसल को बरकरार रखते हुए काविश फाउंडेशन की ये कोशिश जिस शख्स ने कामियाबी की तरफ बढ़ाई है उसमें से एक सितारे को उठाता हूँ और आपके हुजूर पेश करता हूँ बगएर किसी तमहीद के नदीम मिर्जा साहब मैं उनके तारुफ में एक जुमला जरूर कहता हूँ बड़े और दर्दमंद बाप का छोटा और दर्दमंद इंसान नदीम मिर्जा बहुत खुबसूरा शायर आपके हुजूर जोरदार तालियों में इस्तक्बाल करें नदीम मिर्जा आपके सफर यहां से शुरू करता हूँ के तक्वे की मौला जिस्म को आदत भी डाल दे तक्वे की मौला जिस्म को आदत भी डाल दे पानी से प्यास भूख से लुक में निकाल दे पानी से प्यास भूख से लुक में निकाल दे और थोड़ी अना भी मुझे में नजर आए जो खुदा थोड़ी अना भी मुझे में नजर आए जो खुदा मेरे उरूज को तो उसी पल जवाल दे जोरदार तालियों में इस्तक्बाल करें दोस्तों जिन्दाबाद नदीम साथ खुशूर अश्यर है जिन्दाबाद उरूज को तूसी पल जवाल दे बहुत खुब बहुत खुब ये भी देखिए के जीस्त जीने का अजब एक हुनर रखा है जीस्त जीस्त जीने का अजब एक हुनर रखा है हाथ तजबीह पे तलवार पे सर रखा है हाथ तजबीह पे तलवार पे सर रखा है और तक्त ठोकर में रखे सुलह से परहेज है की तक्त ठोकर में रखे सुलह से परहेज है की हमने हर दोर में शेरों का जिगर रखा है वाह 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 तब ते एक करवला का वाकिया मेरे चार लाइन में कुछ लानी के कोशिश किया होगे तपते सहरा में जहां प्यास का जंगल लिखना लाजमी है के वहाँ दर्द का दलदल लिखना और लानते लिखना यजीदों पे हमेशा मिर्जा लानते लिखना यजीदों पे हमेशा मिर्जा जुल्म जब हसे गुजर जाए तो कर्बल लिखना जुल्म जब हसे गुजर जाए तो कर्बल लिखना वाह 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 एक पंदरा अगस्त के हवाले ऐसे के सबका जे रिशाद गरंथ अपना है अपनी जबान है सबका गरंथ अपना है अपनी जबान है ऐसे नहीं ये देश मेरा महान है हुली दहरा एड किरिसमस मनाए साथ ऐ दोस्तों सभी का ये हिंदुस्तान है बहुत खो बहुत खो सभी का ये हिंदुस्तान है जिन्दा बाद जिन्दा बाद एक गजल और जहमत जी अता हूँ मेरे मेरे नजर के हवाले की बात करता है बहुत खुब पढ़िये नदीम भाई आप पढ़िये मेरी नजर के हवाले की बात करता है वो एक अंधा उजाले की बात करता है बहुत खुब बहुत खुब मेरे नजर के हवाले की बात करता है वो एक अंधा उजाले की बात करता है मैं अपने चाहने वालों की क्यों ना बात करूँ बहुत खूप मैं अपने चाहने वालों की क्यों ना बात करूँ वो अपने चाहने वालों की बात करता है वाह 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 जो जो जोडर तालियों में इस्तकबाल होना चाहिए था दोस्तो नदीम बारी के शीर का जिंदा बाद नदीम साहब जिंदा बाद अबद करीम सालल साथ की बहुत महरवानी इतना प्यारा हाल हमें मुएया करा दिया मेरे नजर के वालों की बात करता है वो एक अंधा उजालों की बात करता है मैं अपने चाहने वालों की क्यों ना बात करूँ वो अपने चाहने वालों की बात करता है और जो ताकतों से नहीं होसलों से जीते जंग जो ताकतों से नहीं होसलों से जीते जंग जमाना उन्ही जियालों की बात करता है क्या बात है, क्या बात है, वाह, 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 बहुत खुब, बहुत खुब, बहुत खुब, बहुत खुब, एक गजल और जहमत तवाम, के तुझ पे लिखते हैं गजल और मिटा देते हैं, तुझ पे लिखते हैं गजल और मिटा देते हैं, ल लब्स कागस पे उतरते ही दगा देते हैं तुम दुआओं में कभी नाम हमारा लोगी तुम दुआओं में कभी नाम हमारा लोगी बस यही सोच के हम तुमको दुआ देते हैं बस यही सोच के हम तुमको दुआ देते हैं बांध पर बैट कर खत लिखते है और दरिया में उसकी एक नाव बनाते है बहा देते है और चांद चहरा है अगर पास तो है दिल मेरे क्या जरूरत है चरागों की बुझा देते है हिज्र और वसल में कुछ फर्क नहीं है यारो और एक शेर देखिए कि कल जो बहुत अच्छे शेर सुनाने जा रहा हूं कि कल जो पत्राओं में मसरूफ थे बस्ती बस्ती बहुत खूब बहुत खूब ज़क नहीं हाँ यारो दोनों बेदर्द है दोनों ही सजा देते हैं दोनों ही सजा देते हैं कल जो पत्राओं में मसरूफ थे बस्ती बस्ती उनके हाथों में चलो फूल थमा देते है और जख्म जो रात को देते है जलाकर मेरा घर जख्म जो रात को देते है जलाकर मेरा घर सुबह को आके आयदत में दवा देते है